नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे Fuel Injector के बारे में। Fuel Injector को डीजल इंजन में इस्तेमाल किया जाता है। Fuel Injector का मेन फंक्शन होता है जो लिक्विड फ्यूल Fuel tank से आता है उसे एटोमाइज करना। एटोमाइज का मतलब है कि जो लिक्विड फ्यूल है उसको माइक्रोस्कोपिक ड्रॉपलेट्स में उसको ब्रेक करना ताकि उसको वेपराइज करना आसान हो जाए और वह अच्छी तरह से एयर के साथ मिक्स होके हमें कंप्लीट कंबशन प्रोवाइड करे। जैसा कि हमने बात की है, to spray atomised fuel into the combustion chamber of an internal combustion engine. जो इंटरनल कंबशन इंजन है वो डीजल इंजन के बारे में इसमें बात की गई है। Fuel Injector का दूसरा नाम होता है FUEL ATOMISER। तो ये डायग्राम आपके सामने है Fuel Injector का। तो देखते हैं कि Fuel Injector के क्या-क्या कंपोनेंट्स होते हैं, इसकी कंस्ट्रक्शन किस प्रकार से होती है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, अगर आप देखें यहाँ पर एक नोजल वाल्व आपको नज़र आ रहा है। जो नोजल वाल्व है वो नोजल बॉडी के अंदर फिट होता है और ये एक स्पिंडल के साथ अटैच होता है और जो स्पिंडल है वो एक स्प्रिंग के साथ लगा होता है। मतलब कि जो फोर्स एग्जर्ट किया जाता है स्प्रिंग के द्वारा वह स्पिंडल के माध्यम से नोजल वाल्व तक आता है, क्योंकि जो नोजल वाल्व है वो रेस्ट करती है एक सीट के ऊपर और यहाँ पर एक एडजस्टिंग स्क्रू लगा होता है। एडजस्टिंग स्क्रू की मदद से नोजल वाल्व की लिफ्ट को एडजस्ट किया जाता है आवश्यकता अनुसार। नॉर्मली जो नोजल वाल्व है उसकी लिफ्ट को सेट किया जाता है ताकि 135 से 170 के बीच का जो प्रेशर होता है, मतलब कि 135 से 170 बार प्रेशर के बीच की जो रेंज है उसके बीच में हम इसको लिफ्ट कर सकें। इसके अलावा अगर हम देखें इसके टॉप साइड पर यहाँ पर एक फीलिंग पिन लगी होती है। फीलिंग पिन की मदद से हमें इंडिकेशन मिलती है कि जो नोजल वाल्व है वो प्रॉपरली वर्किंग कर रहा है या नहीं कर रहा है। और यहाँ पर अगर हम देखें अलग से एक पैसेज बना हुआ है जिसको हमने बी से इंडिकेट किया है और यहाँ पर बी से वो सी पैसेज की तरफ मुड़ रहा है। तो जो फ्यूल आएगा, अ, FuelPump की मदद से, Fuel tank से, वो इस पैसेज से होता हुआ जाएगा। यहाँ से अगर हम देखें बिल्कुल तो वो नोजल तक जाएगा। तो अंडर प्रेशर ये होगा सारा कार्य, क्योंकि FuelPump जो है वह हाई प्रेशर पर फ्यूल को सप्लाई करता है Fuel tank से इस पैसेज में फ्यूल को, और जो फ्यूल यहाँ से पास करेगा तो वह नोजल को लिफ्ट कर देगा।
जो नोजल यहाँ पर लगी है उसको वो लिफ्ट कर देगा और जिसके बाद जो फ्यूल है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में नोजल से पास होता हुआ इंजन सिलेंडर में इंजेक्ट होगा। और जो फाइन स्प्रे आपको बिल्कुल नज़र आ रहा है किस तरह से एक लिक्विड फ्यूल को बिल्कुल फाइन ड्रॉपलेट्स में इसको ब्रेक कर दिया गया है। तो एक प्रकार से अगर हम बात करें कि जो ऑयल या फ्यूल जो प्रेशर अगर कम हो जाता है, मतलब जैसा हमने बात की कि जो Fuel tank से फ्यूल आएगा वह अंडर प्रेशर होगा, जैसे ही प्रेशर कम हो जाएगा तो उस कंडीशन में जो नोजल वाल्व है वह अपनी सीट पर वापस आ जाता है स्पिंडल के थ्रू स्प्रिंग फोर्स की मदद से, क्योंकि फ्यूल के आने से तो वो लिफ्ट हो गया था, लेकिन जैसे ही फ्यूल का प्रेशर कम हुआ तो स्प्रिंग ने जो फोर्स एग्जर्ट किया, जो स्प्रिंग फोर्स एग्जर्ट किया स्पिंडल के माध्यम से, तो वापस नोजल अपनी सीट पर आ जाएगा, जिससे क्या होगा कि जो फ्यूल की जो सप्लाई है वो कट ऑफ हो जाएगी। इसके बाद अगर हम बात करें जो नोजल वाल्व है, ये हमारे पास नोजल वाल्व से ऊपर अगर किसी भी प्रकार की लीकेज होती है तो जो फ्यूल या ऑयल है वह वाप-, वापस चला जाएगा। यहाँ पर अगर हम देखें फ्यूल, अ, वाल्व के साथ में अलग से एक पैसेज जा रहा है, ये ए से इंडिकेट किया गया है, तो इसके माध्यम से वो जो फ्यूल या ऑयल है वापस वो Fuel tank में चला जाएगा। ऐसा तभी होता है जब नोजल वाल्व वॉर्न आउट हो जाता है, तो जो भी एक्सेस फ्यूल है वो वापस हमारा Fuel tank में इस पैसेज के माध्यम से चला जाएगा। दूसरी बात अगर हम बात करें जो Fuel INJECTOR होता है, Fuel INJECTOR में हम जो फ्यूल को मीटर कर सकते हैं वो carburettor के मुकाबले काफ़ी प्रिसाइजली इसमें किया जा सकता है, और साथ में Fuel INJECTOR के प्रयोग से जो फ्यूल की वेस्टेज है वो भी बहुत कम होती है, और फ्यूल की वेस्टेज कम होने से जो इंजन की पावर इंक्रीज हो जाती है, एमिशन कम होता है और फ्यूल कंजप्शन भी कम होता है। अगर हम बात करें प्लेसमेंट की, जो Fuel INJECTOR की प्लेसमेंट की बात करें तो वो इंजन के डिफरेंट पार्ट पर हो सकता है। वो बेसिकली डिपेंड करता है कि फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम हमने किस टाइप का इस्तेमाल किया है। इसके अलावा जो हमने बात की कि जो Fuel INJECTOR की जो लीकेज है वो हमें कैसे पता चल सकती है। जब Fuel INJECTOR की लीकेज होती है तो उस दौरान, अ, जो फ्यूल कंजप्शन है वो बढ़ जाती है, एमिशन काफ़ी पुअर होता है और जो इंजन है जब वह हॉट होता है तो उससे हार्ड स्टार्टिंग होती है, और जो फ्यूल की जो ऑर्डर है वो कार के अंदर और कार के अराउंड वो हमें मिलती है। हाइड्रोलॉक भी हो जाता है जिसके कारण कैटास्ट्रोफिक इंजन फेलियर हो सकता है। तो यहाँ इस डायग्राम से आप देख सकते हैं कि ये FuelPump है, ये फ्यूल फिल्टर है, Fuel tank से फ्यूल आएगा तो यहाँ इस फ्यूल लाइनिंग के माध्यम से वो Fuel INJECTOR में जाएगा और जो भी एक्सेस फ्यूल होगा वो इस लाइन के माध्यम से वापस Fuel tank में चला जाएगा। और यहाँ इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि इंजन से जो Fuel INJECTOR है जो यहाँ पर लगा हुआ था उसको बाहर निकाल के आपको दिखाया गया है। और जो स्प्रे होता है फ्यूल का, जो Fuel INJECTOR का है, वो कॉन्टीन्यूस भी हो सकता है और वह इंटरमिटेंट भी हो सकता है। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया FUEL ATOMISER, जिसे हम Fuel INJECTOR के नाम से जानते हैं और डीजल इंजन में जिसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।